आपका स्वागत है अर्टियूप्त होम ट्रिक में तो आप लोग कैसे हो आप लोग अच्छे होंगे जहां सक हो यह मेरे दिल से दुआ है तो चलिए आज हम बहुत टेस्टी सा आज गुल-गुला पुआ आप कुछ भी कह सकते हैं इसको तो हम आज टेसके लिए एक बाउल भरके हमने ही सूजी लिया एसे हम सूजी से बनाएंगे और यह को स्षीन भी क। एप कॉड़ी लिया आप के लiggly सकते जितना मीठा कम ख्काती बेसे तो इसमें हम 4 1 इतना सूजी लिया उसका 55 हमने मैदा ले लिया है और है यह थोड़ थो ऐसे काजू के टुकुड़े ले लिये है यह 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 लिए है और यह नारियल थोड़ा सा गरेटा कर लिया आप चाहे तो इसके बीना भी बना सकते हैं और चाहे तो इसको डाल के भी नारी और काजो को डब बना सकते हैं तो इसे बहुत अच्छा टेस्टी आता है तो चलिए बनाते हैं तो इसको सूजी को एक बावल में हम डाल लेते हैं इसको हमने छान कर ले लिया है और ये मैदा भी डाल देंगे और ये चीनी भी डाल देंगे और ये इलाची पाउडर भी डाल देंगे काजू के टुकुड़ी जो लिये थे वो भी डाल देंगे और ये ग्रिटेट नारियल ये भी डाल देंगे तो इसे हम मिक्स कर लिये हैं अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी आड़ करके इसका अच्छा सा घोल बनाएंगे तो हमने देखिए एक कप पाई डाला था और अच्छा से पहले मिला लेते हैं फिर उसके बाद पानी लगेगा फिर हम इसमें हम डालेंगे अभी देखिए ये पानी सोख लिये सारे तो हम इसमें और पानी थोड़ा सा मिला देते हैं तो ये देखिए हमने एक कप डाला था और एक कप ले लिया है इसमें हम थोड़ा- पानी डाल देते हैं फिर उसके बाद हम मिला लेते हैं ऊप पानी अपने हिसाब से मिला येगा इकमारी डिखा देते हैं बस वैसे ही रहने चाहिए ओगूंसरे तो एदेखिए हमने ये बना लिया है हम दो चमज पानी इसमें kit दाल देते हैं क्योंकि हमारे सूर्जी बहुत पाने पीती है तो इसमें हम एह देखे इस तरह से है मगर हम दो चमच और मिला देते हैं एदेखे और मिला के इसको हम 20 तो के लिए 20-25 मिनट के लिए अब चाहे थो आधा गंटा च्छकmer here यह तो यह को चुक्ष गामारा नहीं अब इसको हम 20 मिनट के लिए यह देखें के लिए उसके बाद दिखातें को देखे फ्रेंज यह राज वेटर एकदम थीक हो चुका है हमने आधा घंटा के इसको रख दिया था एक हमारा बैटर बहुत थेक हो चुका है तो इसमें हम दो टेबल स्पुन इसमें थोड़ा सा पाई डालेंगे यह देखे फूल भी गया है अच्छे से और अच्छे से पहले इसको हम थोड़ा सा फेट लेंगे फिर उसके बाद एक मिलट तक फेट अब इसको हम बनाएंगे तो इदर हमने तेल रख दिया कड़ाई में हमने घी रख दिया कड़ाई में आप चाहिए तो तेल भी ले सकते हैं हमने घी में बनाया है तो यह हम छोटे-छोटा चम्मच की सहायता से ही निकालेंगे और मीडियम फ्लेम गरम हो चुका है मीडियम हमारा तेल तो मीडियम तेल गरम रहेगा तब ही हम इसे टालेंगे तो थोड़ा-थोड़ा हम इसमें डालते हैं और मीडियम फ्लेम पर ही सेकेंगे तो इस तरह से सा तो देखे सारी हमने डाल लिये हैं मेडियम फ्लेम पर पकने देंगे फिर उसके बाद हम इसको पल्टेंगे तो एक मिनट लग जाएंगे हमको यह गोल्डेन होने में तब उसके बाद हम पल्टेंगे एक देड़ मिनट के बाद है इय Jet के फिर्इंट यह हमने एक मिटन तक पकते हो गए है तो हम इसको एए देखिए अब आच्छे से यह गोल्डेन नहीं हुआ है तो हम एक लिडिय Стक देर एक मिनट तक ख nellठाव हम एक तरप शिखने में तो इसको हम एक तरफ स्याफ्ट लट gift है देखे कितना अच्छा सा क्लर आया है तो इसी तरह से सारे हम पलट लेंगे ही जोगर हम उग गई हुआ है वह देखे फ्रेंज हमने सारे पलट लिये है देखे अच्छा सा गोल्डिन आ गया है अब इस तरह से भी हम एक मिजल तक जब तक कि यह गोल्डिन नहों है हम सेखेंगे तो सेखने देते हैं फिर उसके बाद आपको दिखाते हैं तो यह देखी फ्रेंज एक तरफ से ये पग गया है तो थोड़ा साम इसको और इधर से एक तरफ और पलट के सेख लेंगे तो यदर से ये बस आधा मिंनट लिए यह हो जाएगा तो ये देखी अच्छा सा कलर आ गया है और इसको भी हम पलट देने और थोड़ा सा कलर आजाए आधा मिंनट के लिए फिर उसके बाद हम निकालने तो ये देखें कितने अच्छे से और जल्दी से बन जाते हैं क्रिस्पी और करारे भी बहुत बनते हैं तो ये देखिए हमें पलट दिया है आधे मिनिट के बाद हम आपको दिखा रहे है तो देखिए आधे मिनिट हो चुके हैं ये दूनों जरब थे अच्छे से क्रिस्पी और गोल्डेन हो गए हैं एक यह लगे हैं तो यह देखिए बहुत किस्पी और करा रे बने हैं यह बहुत करम है अभी तो देखिए एम थोड़ा स्थोड़की दिखा रहा हैं आपको यह देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं और अंदर से एकदम मुलायम है और बाहर से एकदम क्रिस्पी है तो और आपको ये कैसी लगी आप जरूर से बताएगा और इसे आप मेडियम फ्लेम पर ही पकाएगा तो ये अच्छे बन के तयार होंगे तो ये देखी हमने प्लेटिंग कर दी है आपको ये रेश्पी कैसे लगी अगर अच्छी लगी तो लाइक किजेगा अगर मेरे चैनल पर नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजेगा और फैमली और फ्रेंड्स के साथ सेयर भी किजेगा तो मिलते हैं अकले वीडिये में ठैंक्स पूर वाचिंग बाई बाई